इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tansukh Giloy Juice का उपयोग पुराने बुखार, पाचन विकारों के इलाज के लिए किया जा सकता है और प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और आपके शरीर को विभिन्न जीवाणु संक्रमणों और बार-बार होने वाली बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पाचन में सुधार करने में अत्यधिक प्रभावी और कब्ज को ठीक करने के लिए हल्के रेचक के रूप में भी कार्य करता है। दो, इसका उपयोग उच्च रक्त शर्करा के स्तर को कम करने और मधुमेह से संबंधित बीमारियों के इलाज के लिए किया जा सकता है। तीन, हल्के शामक गुण होते हैं जो चिंता, अवसाद और अनिद्रा का प्रभावी ढंग से इलाज करते हैं। चार, एक विरोधी भड़काऊ एजेंट के रूप में कार्य करता है और श्वसन संबंधी विकारों के इलाज में उपयोगी है। पाँच, उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करता है, दृष्टि में सुधार करता है और अस्थमा के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।